हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो आज मैं आ, अपने मल्टीप्लिकेशंस ऑफ अलजेब्रिक एक्सप्रेशंस का दूसरा पार्ट बनाने जा रहा हूं। तो पिछले video में बहुत सारे स्टूडेंट का कमेंट आया था कि सर आ, video की आ, link नहीं मिल रही है डिस्क्रिप्शन में, या फिर video ढूंढने में दिक्कत होती है। तो देखो, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप इसी video के नीचे जब जाएंगे डिस्क्रिप्शन में तो आपको मैं ऊपर ही link दे दूंगा, आप आराम से जा करके देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं, video को ध्यान से देखना, ठीक है। तो ये हमारा टॉपिक है मल्टीप्लिकेशंस ऑफ एल्जेब्रिक टर्म, यानी कि बीजगणितीय पदों का गुणा। तो इसमें दूसरा पार्ट है multiplications of monomial by binomial, यानी कि एक पद का द्विपद से गुणा कैसे करेंगे हम। चलिए कोई एग्जाम्पल लेके समझते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल है, मान लीजिए, पहले मैं कोई सरल एग्जाम्पल लेता हूं। Multiply two x y by x square plus three y. देखो यहां पर ये एक मोनोमियल है, एक पद है, इसके बीच में एक ही प्लस साइन है, लेकिन ये एक binomial है, द्विपद है, क्योंकि यहाँ पर एक प्लस साइन है और यहाँ पर एक प्लस साइन है। तो एक मोनोमियल का एक binomial से मल्टीप्लिकेशन कर रहे हैं, एक एक पद का द्विपद से गुणा कर रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, देखो इसको पहले राइट कर लेना है, x square into sorry two x y into x square plus three y. अब एक बात मैं आपको समझा दूं, मल्टीप्लिकेशन में और एडिशन में आप किसी भी टर्म को आगे और किसी भी टर्म को पीछे राइट कर सकते हैं, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग आगे पीछे राइट कर सकते हैं। अब देखो, जब आप लोग अपने गांव में या अपने शहरों में अपने रिश्तेदार के यहाँ जाते हैं, मान लो कोई है जो अपने मामा के यहाँ चला गया, तो वो सबसे पहले जाता है मामा से मिलता है, फिर मामी से मिलता है। तो इसमें क्या है कि मान लो ये अपने रिलेटिव के यहाँ जा रहा है, तो सबसे पहले ये मान लो जो पहले मिलेगा उसको रास्ते में वो उससे मिलेगा ना, ये यहाँ से जब चलेगा तो सबसे नज़दीक क्या ही है, तो सबसे पहले ये इससे मिलेगा, फिर उसके बाद ये जो पीछे वाला है इससे मिलेगा। तो आपको यही कराना है। जैसे अभी ये टू एक्स वाई है, ये अपने रिलेटिव के यहाँ जा रहा है, किसके यहाँ जा रहा है, ये एक्स स्क्वायर के यहाँ पे जा रहा है। तो सबसे पहले ये इससे मिलेगा ऐसे two x y into x square, ठीक है। जो पहले आया उससे मिल लिया। अब ये एक कदम आगे बढ़ाएगा तो इसको क्या मिल रहा है, प्लस साइन मिल रहा है, तो वो लगा दो यहाँ पर, ठीक है। फिर ये थ्री वाई के पास जाएगा और थ्री वाई से मिलेगा, तो देखो ऐसे मिलेगा ना, two x y into three y, ठीक है? तो मतलब आपको क्या कराना है, जो जिससे आपको मल्टीप्लाई कराना है जिसमें, तो सबसे पहले इससे पहले वाले टर्म को ऐसे मल्टीप्लाई करा दो, फिर इससे दूसरे वाले टर्म को ऐसे मल्टीप्लाई करा दो। साइन जो यहाँ पर रहेगा वो यहाँ पर, और जो यहाँ पे रहेगा वो यहाँ पर, ठीक है? तो इतना जब आप करा लोगे तो अब आप देखो ये जो यक्स है ना, ये यक्स इसके साथ वन है, लिखा नहीं है लेकिन वन है, तो जो कोफिशिएंट आएगा वो क्या आएगा, टू इंटू वन, ठीक है। मैंने आपको पिछले video में बताया हुआ है कि कोफिशिएंट को उनके साइन के साथ राइट करते हैं, तो दोनों का साइन प्लस है तो कोई दिक्कत नहीं है। अब आपको राइट कराना है यक्स इंटू यक्स स्क्वायर, फिर आपको राइट कराना है ये वाई। ये हमारे पहले टर्म का हो गया। अब हम दूसरे में आते हैं तो यहाँ पे प्लस साइन है तो प्लस साइन लगा दीजिए। अभी देखो यहाँ पर टू है और यहाँ पर थ्री है तो टू इंटू थ्री एक ब्रैकेट में, यहाँ पर एक्स है तो इंटू एक्स, यहाँ पर वाई है, यहाँ पर वाई है तो वाई इंटू वाई। अभी मैं आपको थोड़ा सा ब्रैकेट ओपन करके थोड़ा लंबा करके सिखा रहा हूँ क्योंकि मैं बेसिक से चल रहा हूँ, जैसे जैसे लेवल बढ़ता जाएगा और आसान होता जाएगा। तो अभी देखो यहाँ पर टू वन जा कितना होगा, टू वन जा two into x into x square, x raise to the power three, और यहाँ पर इंटू वाई प्लस। अभी देखो टू थ्री जा six into x, y into y, y square. तो ये हमारा इस मल्टीप्लिकेशन का आंसर बनेगा। आप देख सकते हैं कितना इजी है, ठीक है। तो इसको आप video को पॉज करके राइट डाउन कर लीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। उम्मीद करता हूं आप लोगों ने राइट डाउन कर लिया होगा। अब कोई और एग्जाम्पल लेते हैं जिसमें माइनस साइन हो, ठीक है। कोई और एग्जाम्पल लेते हैं जिसमें माइनस साइन हो, तो इसी में ले लेते हैं। मान लीजिए यहाँ पर माइनस साइन है, क्या है यहाँ पर माइनस साइन है, और यहाँ पे कोई नंबर ले लेते हैं, जैसे मैं यहाँ पर फोर ले ले रहा हूँ, ठीक है। तो अब हम शुरू करते हैं सॉल्यूशन। अब हमारे पास मल्टीप्लिकेशन है, multiply minus two x y by four x square plus three y. तो यहाँ पर ये हमारा मोनोमियल है यानी कि एक पद, ये हमारा binomial है यानी कि द्विपद। तो यहाँ पर वी हैव, सबसे पहले देखो इसको आप राइट कर लो, ठीक है, माइनस टू एक्स वाई। अब यहाँ पर क्या है कि एक ब्रैकेट राइट लगा करके राइट कर लो four x square plus three y. अब आप फिर से मैंने बताया कि भाई देखो ये टू एक्स वाई जो है वो अपने रिलेटिव के घर जा रहा है, ये उसके रिलेटिव का घर है, तो सबसे पहले उसके रास्ते में फोर एक्स स्क्वायर है तो उससे मिलेगा।
तो यहाँ पे आप देखो इसका साइन क्या है, माइनस, तो माइनस साइन यहाँ पे राइट कर लो, टू एक्स वाई। किससे मिल रहा है अपने रिलेटिव से, फोर एक्स स्क्वायर से, तो इंटू फोर एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब जब अपने रिलेटिव से मिल लेगा, एक लोग से मिल लेगा तो दूसरे की तरफ बढ़ेगा ना, तो यहाँ पर कौन सा साइन है, प्लस साइन है, ठीक है, और यहाँ पर इसका कौन सा साइन है, माइनस साइन है, तो यहाँ पर ये आगे बढ़ेगा माइनस साइन के साथ टू एक्स वाई, मिलेगा किससे, थ्री वाई से, तो यहाँ पर इंटू थ्री वाई। देखो यहाँ पर कोई रिलेटिव रिलेटिव है नहीं, पता लगे रिलेटिव जोड़ने लगना, ठीक है, मैं ऐसे ही समझा रहा हूँ। यहाँ पर क्या है कि ये जो टर्म होता है ये पहले इससे के साथ मल्टीप्लाई होगा, फिर ये दूसरे टर्म के साथ मल्टीप्लाई होगा, अगर तीसरा होता तो फिर चल के तीसरे टर्म से मल्टीप्लाई होता, ठीक है, इतना समझ में आ गया। तो आगे बढ़ते हैं। देखो अब सबसे पहले मल्टीप्लिकेशन को देखकर आपका काम ये होता है कि जो कोफिशिएंट होते हैं उनको उनके साइन के साथ मल्टीप्लाई कराना। तो अब यहाँ पर कितना है, माइनस टू और प्लस फोर, तो इसको ऐसे लिखेंगे minus two into plus four. फिर यहाँ पर x है और यहाँ पर एक्स स्क्वायर है, इसको आप एक ब्रैकेट में राइट कर लो x इंटू एक्स स्क्वायर। फिर यहाँ पर y है तो अकेला है तो ऐसे ही राइट कर लो। अब हम आगे बढ़ेंगे क्योंकि यहाँ पर माइनस साइन है तो <clears throat> माइनस साइन लगा लेंगे और ब्रैकेट में राइट करेंगे। देखो वैसे तो इसका तरीका अच्छा ये है कि यहाँ पर जो भी कोफिशिएंट है, ठीक है, उसको आप ऐसे छोड़ के प्लस साइन लगा लो। अब ये माइनस टू है तो यहाँ पे माइनस टू राइट कर लो, और थ्री है तो इंटू थ्री राइट कर लो, ठीक है। अब यहाँ पर एक ही एक्स है तो उसके लिए ब्रैकेट लगाने की जरूरत नहीं है, एक वाई यहाँ पर है, एक वाई यहाँ पर है, तो वाई इंटू वाई, ठीक। अभी देखो करना क्या है आपको, ये माइनस टू इंटू फोर, तो माइनस इंटू प्लस क्या आएगा, माइनस टू फोर जाए कितना आएगा, एट, एक्स के पावर वन और एक्स के पावर टू कितना आ जाएगा, एक्स के पावर थ्री और वाई के पावर वन यानी कि वाई। अब अभी यहाँ पर ऐसे ही रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो टू थ्री जा कितना होगा, सिक्स, साइन क्या है, प्लस इंटू माइनस माइनस, तो साइन यहाँ पे माइनस का आ जाएगा, टू थ्री जा सिक्स, एक्स को एक्स राइट कर लेंगे, वाई इंटू वाई तो कितना आ जाएगा, वाई स्क्वायर। मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, जो अलजेब्रिक टर्म होते हैं उनका पावर ऐड होता है, ठीक है, मल्टीप्लिकेशन में उनका पावर ऐड होता है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का हमारा आंसर ये होगा। तो आप इसको राइट डाउन कर लीजिए। तो उम्मीद करता हूँ कि आपने इसको राइट डाउन कर लिया होगा। अब थोड़ा सा चेंज करते हैं इसी क्वेश्चन में, ठीक है। मैंने एक प्लस प्लस का बता दिया और एक माइनस का बता दिया। अब मान लो कि माइनस साइन यहाँ पर होता और माइनस साइन यहाँ पर होता, ठीक है, तब क्या होता, तब हम इसका कैसे मल्टीप्लिकेशन करते। तो यहाँ पर करेंगे minus two x y by four, ये तो ऑलरेडी लिखा हुआ है ना, minus two x y by four x square minus three y. यहाँ पर हम मल्टीप्लिकेशन देख रहे हैं minus two x y by four x square minus three y. तो यहाँ पर माइनस जो टू एक्स वाई है इसका जब मल्टीप्लिकेशन कराएँगे तो पहले इसके साथ कराएँगे। चलो फिर शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखो माइनस साइन है तो माइनस टू एक्स वाई, और यहाँ पर प्लस फोर एक्स स्क्वायर है तो इंटू फोर एक्स स्क्वायर। अब यहाँ पर देखो माइनस साइन है तो आप लिख दो माइनस, पहले इसका साइन लिखो है ना, माइनस टू एक्स वाई का, माइनस टू एक्स वाई, और फिर इंटू, ये देखो माइनस थ्री वाई है, यहाँ पर क्या है माइनस थ्री वाई है, तो यहाँ पर हम कर देंगे माइनस थ्री वाई, इसका मल्टीप्लिकेशन कराना है। तो सबसे पहले आपको मैंने बताया है कि आप कोफिशिएंट को उनके साइन के साथ मल्टीप्लाई करो, तो bracket open minus two into four into bracket open x into x square into y, y अकेला है तो उसको ब्रैकेट में करने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर minus sign two into x y. अच्छा यहाँ पर देखो फिर से ये माइनस साइन टू के साथ है ना, तो अपने आप से आप प्लस ले लो, इसको आप ब्रैकेट में रखो, तो माइनस टू कहाँ पर आ जाएगा ब्रैकेट में, इंटू ये माइनस थ्री। अभी दूसरा ब्रैकेट लगाने की जरूरत नहीं क्योंकि एक्स अकेला है, ठीक है, फिर इंटू वाई इंटू वाई, ठीक है। तो इतना राइट करने के बाद में आप देखो minus two into plus four कितना हो जाएगा, माइनस टू फोर जा eight, x into x square x cube into y, ठीक है। अब ये प्लस साइन आप लगा दो, minus two into minus three तो minus into minus plus two three जा सिक्स, एक्स अकेला है तो ऐसे ही राइट कर लो y raise to the power two यानी कि वाई स्क्वायर। तो इसका ये हमारा आंसर आया, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि इस video में आपको कुछ सीखने को मिला है। अगर video अच्छा लगा तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, ठीक है। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।